फुटबॉल की दुनिया में क्या आप बायचुंग भूटिया को जानते हैं या फिर सुनील छेत्री को? नहीं तो फिर आप ब्राजील की फुटबॉल टीम के स्टार खिलाडी नेमार को तो जानते ही होंगे नमस्कार मैं गरीमा आप देख रहे हैं दानगी में हमने पहले जो दो नाम लिए वो भारत के स्टार फुटबॉल खिलाडी है जिन में से एक बायचुंग भूटिया है जो सन्यास ले चुके हैं और वहीं सुनील छेत्री अभी भी भारतिय फुटबॉल टीम में अपने खेल से धमाल मचा रहे हैं लेकिन इसी बीच फुटबॉल प्रेमियो के लिए एक खुशकबरी आ रही है वो यह है कि ब्राजील के स्टार खिलाडी नेमार पहली भार भारत में फुटबॉल खेल सकते हैं हाल ही में साओधी अरप के कलब अलहिलाल से जुड़े नेमार AFC चैंपियन लीग 2023 चॉइस में खेलने मुंबई आ रहे हैं अब आपको यह बता देते हैं कि नेमार भारत में खेलने कैसे आ रहे हैं बीते कल AFC चैंपियन लीग 2023 चॉइस के ड्रॉ निकाले गए हैं इसमें भारतिय फुटबॉल टीम मुंबई सीटी, AFC और नेमार की टीम अलहिलाल को एक ही ग्रुप D में रखा गया है इस चैंपियन लीग में होम एंड अवे तरीके से मैच खेला जाएगा टूनामेंट में 40 टीम में भाग लेगी जिन्हें 4-4 के ग्रुप में बाटा गया है प्रतेक टीम होम एंड अवे मैच खेलेगी ऐसे में नेमार की टीम भारत में खेलने आई अब ऐसे में एक ही संभावना है कि यदि नेमार चोटिल ना हुए तो भारतीय प्रसंच्च को एक बड़ा तौफा मिलने वाला है यह भारतीय फैंस के लिए अपने चहीते खिलाडी को देखने का मौका है